नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों डेटा आ चुका है, सरकार की तरफ से डेटा आया है, डेटा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग आया है, आपको पता होना चाहिए। और आज रात को अमेरिका से भी डेटा आना है, तो मिस मत करिएगा, टेलीग्राम चैनल पे बताया जाएगा। आज भी देखिएगा, मैंने बहुत लेट चार्ट आपको दिया था क्योंकि कोई मोमेंटम नहीं था बाज़ार में। आज मैक्सिमम देखिएगा टाइम आपको टाइम डिके देखने को मिला, जिससे बहुत सारे लोगों का लॉस हुआ है। इसीलिए कहते हैं क्विक एंड फास्ट ट्रेड करके निकल जाइए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके चेकआउट करिएगा, कल के टाइम प्रेडिक्शन के लिए रेडी रहिएगा। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मिंट से अपडेट आ रही है और आपको पता है कि जीडीपी के नंबर्स आने थे और किस तरीके से देखिएगा इंडिया के नंबर्स आए हैं। और देन आफ्टर दैट आपको ये भी पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल मार्केट में किस तरीके से इंडिया पे बेट किया जा रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि जीडीपी नंबर से भी पहले एक नंबर आना था, वो था कि अप्रैल जन फिस्कल डेफिसिट। तो अगर आप देखेंगे फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, वित्तीय घाटा। और आपको पता है क्योंकि हमारी करेंसी लगातार इस, इस पर्टिकुलर ईयर में तो लगातार अगर आप देखेंगे लो के आसपास है और जो डॉलर इंडेक्स है वो रिबाउंड मोड में है, तो इसलिए ये फिस्कल डेफिसिट तो अच्छा नहीं आया है। हालांकि देखिएगा ये कहीं ना कहीं पहले से एक्सपेक्टेड था, उसी रेंज में आया है। तो अगर आप देखेंगे फिस्कल डेफिसिट काफ़ी ज़्यादा वाइडन हो चुके हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। इसकी चर्चा बजट में कर ली गई थी, बैकअप पहले से रेडी है और ये इस साल सुधरने की उम्मीद है क्योंकि आपको पता है क्रेडिट एक्सपेंशन में लिटिल बिट देखिएगा क्रंच आएगा। दूसरी बात, हम अपनी करेंसी को डिफेंस करने के लिए काफ़ी कुछ करते रहेंगे। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो डेफिसिट है वो यहाँ पे 11.91 लाख करोड़ के आसपास आया है, चूँकि आप समझ सकते हैं अपने आप में बड़ी बात है। लेकिन अगर आप इसको कंपैरेटिवली किसी एशियन कंट्री से कंपैरिजन कराएंगे तो ये आपको बहुत स्ट्रॉन्ग लगेगा, क्योंकि हम जितना इंपोर्ट करते हैं क्रूड ऑयल, उस कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो ये केवल और केवल हमारे इंपोर्ट से आया है। और इंपोर्ट वो भी नहीं कि जो हमने कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी नए बना लिए हों, ये वही इंपोर्ट हैं जो हमारे नेचुरल इंपोर्ट हैं। बट उससे हुआ क्या है कि हमारी करेंसी का लो बना है, जिस कारण से ये उसी रेशियो में बढ़ता चला गया है। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो एक अच्छा यहाँ पे वो नहीं आ रहा है, इम्पैक्ट नहीं आ रहा है, बट ऐसा ऐसा कोई बड़ा भी नहीं आ रहा है, बुरा भी नहीं आ रहा है, क्योंकि पहले से इन्वेस्टर को ये पता था कि हमारे जो फिस्कल डेफिसिट है वो काफ़ी ज़्यादा देखिएगा डाउन ट्रेंड में जाएंगे। अब बात करते हैं जीडीपी नंबर्स की। लगातार सेंटर देखिएगा क्या कर रही है, कोशिश कर रही है इकोनॉमिक ग्रोथ में देखिए कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। इकोनॉमिक ग्रोथ एक मेन सेंटर फोकल पॉइंट है केंद्र सरकार का, और वो उसमें कहीं से भी बाधा नहीं चाहता है। और सेम चीज़ आरबीआई के लिए भी चैलेंज है कि इस जीडीपी रेट को मैनेज करते हुए अपने टॉलरेंस लेवल के नीचे बने रहना, यानी कि इन्फ्लेशन को, महंगाई दर को टॉलरेंस लेवल के नीचे बना रख के रखना, ये आरबीआई के लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे जो जीडीपी नंबर आया है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। कोर सेक्टर की मैं बात करूँगा 7.8% तक का जंप है। और अगर आप देखेंगे इन कोर सेक्टर में कितने सेक्टर आते हैं, 8 कोर सेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ। तो अभी भी स्ट्रॉन्ग हीट देखने को मिल रही है मल्टीपल इंडस्ट्रीज़ में, यानी कि मल्टीपल इंडस्ट्री में डिमांड अभी कम नहीं हुई है। तो आप समझ सकते हैं ये अच्छी बात है कि इतना रेट हाइक होने के बाद भी कस्टमर ऑब्जर्व करे ले रहा है इस रेट हाइक को, ये प्लस पॉइंट है। क्योंकि जब आरबीआई पॉज लेगा, स्टॉप करेगा, तब ये चीज़ देखिएगा बहुत तेज़ी से डबल एज वेपन की तरह वर्क करेगी। यानी कि एक तो आपका देखिएगा रेट हाइक नहीं होगा, दूसरा आपका क्रेडिट क्रिएशन बढ़ेगा और डिमांड ऑलरेडी बढ़ी होगी, तो ये कंपनियों के प्रॉफिट्स को बहुत तेज़ी से बढ़ा देगा। ये आगे के लिए बहुत ही अच्छी बात है। आरबीआई ने क्या कहा है जीडीपी नंबर्स को लेकर, उनके हिसाब से देखिएगा उनके जो रेशियो के अकॉर्डिंग है, तो एज सच उन्हें कोई भी बड़ी पैनिक देखने को मिल नहीं रही है। जीडीपी नंबर से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आरबीआई को कोई भी दिक्कत नहीं हुई है, क्योंकि उन्हें पता है कि किस रेशियो में हमारी जीडीपी डाउन होगा। तो अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट में उन्होंने देखिएगा 6.4 कहा था, सेकंड में उन्होंने 7.8 कहा था, फिर देखिएगा थर्ड में उन्होंने कहा था 6% और फोर्थ में उन्होंने कहा है 5.8%। यानी कि ओवरऑल इस साल का जीडीपी ग्रोथ सिक्स परसेंट के आसपास रहने की उम्मीद है। ये आरबीआई का अनुमान है और ये अपने आप में वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा होगा। तो आप समझ सकते हैं ये वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा होगा, तो जिस देश की जीडीपी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ग्रोइंग होती है उस देश में ही देखिएगा पैसा सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट होता है। ये अपने अपने हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे जो इकोनॉमिक सर्वे हुए हैं उन्होंने तो 6.5% तक का अनुमान लगाया है। और ये सर्वे देखिएगा किसके थ्रू हुए हैं, एस्टीमेट किसके थ्रू आए हैं, ये वर्ल्ड बैंक के थ्रू आए हैं, ये आईएमएफ के थ्रू आए हैं, ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के थ्रू आए हैं, ये आरबीआई के थ्रू आए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये अपने आप में बड़ी बात है। और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि आज ही की मैं आपको बात बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो पर्टिकुलर एडीबी है वो तो सात परसेंट ग्रोथ तक का अनुमान लगा रहा है, आईएमएफ 6.8 परसेंट तक का अनुमान लगा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि इंडिया में इन्वेस्टमेंट को लेकर सभी लोग बहुत ही फेवरेबल इम्पैक्ट के साथ हैं, क्योंकि इस डिफ़िकल्ट सिचुएशन में इंडिया इकॉनमी अगर इस तरीके से ग्रो हो रही है तो इस सिचुएशन के बाद उसमें बहुत तेज़ी आ जाएगी। तो आप समझ सकते हैं पूरी तरीके से ये जो डेटा कहेंगे काफ़ी बेटर डेटा आया है और डेटा एक्चुअल में कोई पैनिक क्रिएट नहीं कर रहा, ये सबसे अच्छी बात है। अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे इकोनॉमिस्ट ने देखिएगा काफ़ी अच्छा यहाँ पे अनुमान लगाया है, प्रोजेक्शन भी लगाया है और सबने अच्छा प्रोजेक्शन किया है। और जो क्या अगर आप देखेंगे तो हाईएस्ट जीडीपी ग्रोथ का है। तो कल इसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। BankNifty के लिए काफ़ी पॉजिटिव अपडेट है। BankNifty में आपको थोड़ा सा एक एज देखने को मिल सकती है। Let's see, मैं आपसे डिस्कस करूंगा फर्दर वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.